लक्ष्मी जी, आपके इलाके में गारंटी वाली गाड़ी आई तो कैसा स्वागत हुआ?
जी।
मुझे आपका और आपके इलाके का कुछ बता सकते हैं? कार्यक्रम कैसा होता है?
क्या पूछे?
वो ravi kishan के सामने देख करके मत बोलिए।
मोदी की गारंटी।
नहीं सर, आपकी जो गाड़ी जहाँ आ जाती है, चाहे छोट
नहीं, उनको उनको बुरा लगे तो बुरा लगे, सच बता दीजिए।
<laughs> नहीं सर, नहीं सर, मुझे सुनने में थोड़ा कंफ्यूजन हुआ है।
जी जी।
आपके, आपकी गाड़ी तो किसी छोटे से गांव में अगर पहुंच जाए तो लोगों की तांता लग जाती है। आपकी, आपकी सिर्फ जुबान से बात सुनने के लिए, और तो और हो गई योजना की तो अलग बात है, आपकी जो जुबान से निकलती है वो भाषा अमृत वाणी, उसको सुनने के लिए लोगों की लाइन लग जाती है।
तो आप लक्ष्मी जी अभी गोरखपुर से बोल रहे हैं कि गोरखपुर के बगल के गांव से बोल रहे हैं?
जी, मैं विश्व प्रसिद्ध टेराकोटा शिल्प ग्राम औरंगाबाद से बोल रहा हूँ, जहाँ की टेराकोटा विश्व पटल पर है।
अच्छा। अच्छा लक्ष्मी जी, आप कैसे हैं और क्या काम करते हैं बताइए।
मैं तो मैं बहुत अच्छा हूँ। मेरा पूरा परिवार, पूरा खानदान टेराकोटा शिल्प से जुड़ा है। मैंने एक संस्था 2000 में बनाई, लक्ष्मी स्वयं सहायता समूह, जिसमें 12 मेंबर जुड़े हैं और 12 मेंबर के पूरे परिवार मिलाकर के 75 लोग इस व्यवसाय से जुड़े हैं, जिनका वार्षिक आमदनी लमसम 1 करोड़ के आसपास है।
ये समूह का कि एक एक व्यक्ति का?
नहीं, पूरे, पूरे 75 लोगों का। हमारे समूह में 12 सदस्य हैं और 12 सदस्यों के परिवार में किसी के 6 हैं, किसी के 7 हैं, किसी के 4 ही हैं। कुल मिला के 75 लोग इस व्यवसाय से जुड़े हैं। 75 लोगों
इसका मतलब 12 लोग जो मैं मुखिया है, 12 लोग सवा करोड़ रुपया कमाते हैं।
जी। जी, जी, जी।
अच्छा लक्ष्मी जी, मुझे बताया गया है कि आपने one district one product ODOP, एक जिला एक उत्पाद स्कीम का लाभ बहुत लिया है और आप एक बहुत जागृत व्यक्ति है, समाज को जोड़ करके काम करते हैं, तो आप इन्हें जरा अनुभव बताइए।
जी। जी सर। जी सर। जी। जी सर, मैं पहले तो धन्यवाद देता हूँ माननीय मुख्यमंत्री महोदय का, जो उनका एक अलग पहचान ओडीओपी योजना है, उसके तहत हमारे सारे शिल्पियों को टूल किट, पावर की चाक, मस-, आ, मिट्टी बनाने वाली मशीन, ये मुफ्त में सबको मिला है। जितने भी हमारे हस्तशिल्पी इसमें कार्यरत हैं सबको दिया गया है। और साथ ही साथ ओडीओपी योजना के अंतर्गत अलग-अलग शहरों में जो प्रदर्शनी लगती है, आपके दिल्ली प्रगति मैदान में, नोएडा में, लखनऊ में, वहाँ बारी-बारी से, आ, शिल्पियों को भाग लेने का मौका भी मिलता है।
अच्छा लक्ष्मी जी, ऐ योजनाएं तो हमारे देश में कोई नई विषय नहीं है। हर सरकार कुछ न कुछ योजनाएं बनाती रहती है।
जी। जी।
पहले की सरकारों की योजनाएं और आज जब डबल इंजन की सरकार है तो क्या फर्क नजर आता है?
जी। हम्म। देखिए सर, पहले तो हम खुद किसान हैं, मैं किसान हूँ और लाभ भी लिया हूँ ग्राम पंचायत से स्वच्छ शौचालय का, आपके प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ ले रहा हूँ, ओडीओपी का लाभ ले रहा हूँ। तो पहले की जो सरकार थी मुझे कोई योजना का पता ही नहीं चलता था। आज जो योजनाएं हैं पेपर में पढ़ करके अधिकारियों के द्वारा पता चल जाता है कि कौन-कौन सी नई योजना है, कौन पुरानी लागू हो रही है, क्या हमें करना, हमारे लायक क्या है, उस हिसाब से हम उसको चयन करते हैं।
लक्ष्मी जी, आपके इलाके में गारंटी वाली गाड़ी आई तो कैसा स्वागत हुआ?
जी।
मुझे आपका और आपके इलाके का कुछ बता सकते हैं? कार्यक्रम कैसा होता है?
क्या पूछा?
वो ravi kishan के सामने देख करके मत बोलिए।
मोदी की गारंटी।
नहीं सर, आपकी जो गाड़ी जहाँ आ जाती है, चाहे छोट
नहीं, उनको उनको बुरा लगे तो बुरा लगे, सच बता दीजिए।
<laughs> नहीं सर, नहीं सर, मुझे सुनने में थोड़ा कंफ्यूजन हुआ है।
जी जी।
आपके, आपकी गाड़ी तो किसी छोटे से गांव में अगर पहुंच जाए तो लोगों की तांता लग जाती है। आपकी, आपकी सिर्फ जुबान से बात सुनने के लिए, और तो और हो गई योजना की तो अलग बात है, आपकी जो जुबान से निकलती है वो भाषा अमृत वाणी, उसको सुनने के लिए लोगों की लाइन लग जाती है।